मूवी की शुरुआत होती है और हमें एक बहुत ही खूबसूरत सा आइलैंड दिखाया जाता है, जहां हमें चारों तरफ पानी ही पानी नजर आ रहा था और इस आइलैंड पर बहुत सारे लोग एक शिप में सवार होकर एंजॉय कर रहे थे, क्योंकि चारों ओर का नजारा बहुत खूबसूरत था। अब हम इसी शिप पर मिलते हैं इस मूवी के लीड कैरेक्टर गाओ और उसकी बेटी किया से। आज तो किया का हैप्पी बर्थडे है और इसीलिए वो बहुत ज्यादा खुश है। किया के फादर गोंग उसके बर्थडे पर उसे एक वॉकी टॉकी गिफ्ट करते हैं, जिसकी वो बहुत टाइम से डिमांड कर रही थी। किया गिफ्ट में अपने फादर से वॉकी टॉकी को पाकर खुशी से झूम उठती है और तभी सडन पानी में डॉल्फिन्स डांस करती नजर आती हैं और एक साथ बहुत सारे डॉल्फिन जंप करने लगती हैं। ये नजारा देखकर बोट पर सवार सारे लोग हैरान ही रह जाते हैं, क्योंकि इससे पहले उन्होंने इतना सुंदर नजारा कभी नहीं देखा था। सभी को तो ऐसा लग रहा था कि ये सिर्फ एक इत्तेफाक है। सभी लोग डॉल्फिन्स को देखने में इतने ज्यादा मशगूल थे कि वो ये भूल जाते हैं कि दरअसल इतनी सारी डॉल्फिन्स का एक साथ आना हो सकता है इसके पीछे कोई भयानक रीजन हो। और इससे पहले कि कोई कुछ समझ पाता, बोट पर अचानक से एक बड़े से क्रिएचर का हमला हो जाता है और अब ये पूरी तरह से साफ था कि वो डॉल्फिन्स इस क्रिएचर से बचकर वहाँ से भाग रही थी। क्रिएचर के हमले की वजह से बोट पूरी तरह से तबाह हो जाती है और गोंग भी उधर बेहोश पड़ा था। जब उसे थोड़ी देर में होश आता है तो वो उठकर चारों तरफ के नजारे को देखकर हैरान रह जाता है, क्योंकि हर कोई क्रिएचर के हमले की वजह से मुसीबतों से जूझ रहा था। हर किसी का अपना इस हमले में खो गया था। और तभी गोंग चारों तरफ नजर दौड़ाता है, लेकिन उसकी बेटी कहीं नजर नहीं आ रही थी। वो जोर जोर से किया का नाम लेकर चारों तरफ चिल्लाता है, लेकिन वो तो शायद उसके आसपास ही नहीं थी। तभी सडन गोंग को अपनी बेटी की आवाज सुनाई देती है। वो ध्यान से चारों तरफ अपनी बेटी की आवाज सुनने की कोशिश करता है तो वो आवाज वॉकी टॉकी से आ रही थी, जिसका एक हिस्सा उसके पास था। वॉकी टॉकी में आ रहे सिग्नल की वजह से वो आसानी से पता लगा लेता है कि आखिर उसकी बेटी इस वक्त है कहाँ। वो अपने साथ कुछ लोगों को लेकर जल्दी वहाँ पहुँचने की कोशिश करने लगता है। तभी वो क्या देखता है कि उसकी बेटी कुछ ही दूरी पर उसी आइलैंड पर है और उसके साथ भी बहुत सारे लोग हैं। दरअसल वो लोग भी इस आइलैंड पर एंजॉय करने आए थे। वो अपनी बेटी को देखते ही जल्दी उसे बचाने के लिए आगे भागता है। तभी एक आदमी गोंग को रोक देता है, क्योंकि उस जगह पर वो जो देख पा रहा था वो बहुत ही भयानक था। उसे वहीं पर एक बार फिर से वही बड़ा सा क्रिएचर दिखाई देता है और ये क्रिएचर कुछ और नहीं बल्कि एक बड़ा सा snake था। अब जैसे ही गोंग की नजर उस क्रिएचर पर पड़ती है, वो भी देखकर हैरान था, क्योंकि इससे पहले तो उसने अपनी आंखों से इतना बड़ा क्रिएचर कभी नहीं देखा था। वो किसी भी हाल में अपनी बेटी को बचाना चाहता था, लेकिन इससे पहले कि वो भागकर वहाँ जा पाता, वो snake वहाँ मौजूद सभी लोगों पर अटैक कर देता है और जल्द ही एक एक कर सबको निगलने लगता है। इवन वो इतना ज्यादा ताकतवर था कि वो अपनी पूंछ हिलाने मात्र से लोगों को उड़ा दे रहा था। क्रिएचर के हमले के बाद भी किया को जिंदा देखकर गोंग बहुत खुश हो जाता है और वो किया को बचाने के लिए भागने लगता है, लेकिन तब तक वो snake किया को भी निगल जाता है और जल्द ही वो snake वहाँ से चला जाता है। अपनी बेटी को अपने आंखों के सामने मरता देखकर गोंग पूरी तरह से टूट जाता है। वो अपने घुटनों के बल बैठ।
कर खुद को कोसने लगता है कि उसकी बेटी उसके आंखों के सामने थी और फिर भी वो कुछ नहीं कर पाया। इस आइलैंड पर मौजूद सभी लोग बहुत परेशान थे कि यहाँ से आखिर कैसे बचकर निकला जाए, क्योंकि इनकी शिप तो पूरी तरह से तबाह हो चुकी थी। तभी गोंग क्या महसूस करता है कि वॉकी टॉकी में सिग्नल आ रहे हैं और जब वो वॉकी टॉकी को निकाल कर चेक करता है तो ये तो सच था और गोंग को ये बहुत अच्छे से याद है कि snake ने जब उसे निगला तो वॉकी टॉकी उसकी बेटी के हाथ में था। अब वो समझ जाता है कि जो लोग snake के पेट में मौजूद है वो अभी भी जिंदा हैं। गोंग जल्द ही ये बात सबको यकीन दिला देता है। वो इस बात को प्रूफ कर देता है कि सभी लोग अभी भी जिंदा हैं और हमें उम्मीद नहीं छोड़नी चाहिए, हमें अपनों को बचाने के लिए आगे बढ़ना ही होगा। और इस बात का नारा लगाते हुए सभी एक साथ आ जाते हैं। इसी मोटिवेशन के साथ सभी निकल पड़ते हैं उस जंगल की ओर जहाँ पर वो snake गया हुआ था। लेकिन कुछ लोग अभी भी जंगल में जाने के खिलाफ थे क्योंकि उन्हें ऐसा लग रहा था कि जंगल के अंदर जाना यानी कि मौत को दावत देना है। लेकिन तभी वहाँ पर अजीब सा लाल कलर का क्रिएचर आ जाता है और वो लाल कलर का क्रिएचर लोगों को चिपकाकर अपने अंदर निगल रहा था, जिसका साफ मतलब था कि वहाँ अकेला रहना भी सुरक्षित नहीं है। अब कोई ऑप्शन न होने के कारण बचे हुए लोग भी गोंग के पीछे आ जाते हैं। और दूसरी तरफ हम देखते हैं उसी बड़े से snake को जो कि अपने नेस्ट में पहुंचकर अपना मुंह खोलकर सभी निगले हुए लोगों को बाहर उगल देता है। इनमें से बहुत सारे लोग तो मर चुके थे, लेकिन कुछ लोग अभी भी जिंदा थे और जिंदा लोगों में किया भी शामिल थी। बचे हुए लोग वहाँ का नजारा देखकर हैरान थे क्योंकि वहाँ चारों तरफ बहुत ढेर सारे अंडे थे और ये अंडे snake के थे। सभी उन अंडों को देखकर डर जाते हैं क्योंकि उन्हें पता था कि जल्दी ही अंडे फूट जाएंगे और वो लोग सांपों से घिर जाएंगे। और अब इसका मतलब साफ था कि वो सांप अपने बच्चों के लिए खाना इकट्ठा कर रहा है। इन बचे हुए लोगों में एक आदमी टॉम भी था। वो बिना किसी को बताए और पूछे एक बड़े से पत्थर को उठाता है और एक अंडे पर जोर का मारता है, जिसके कारण वो अंडा फूट जाता है। उसे ऐसा करते देख वहाँ मौजूद सारे लोग गुस्सा होने लगते हैं। वो उसे रोकने की कोशिश करते हैं और उससे कहते हैं, तुमने ये क्या किया? तभी टॉम कहता है, मैंने ये इसलिए किया ताकि इन अंडों को पहले ही फोड़कर उनके बच्चों को मारा जा सके। टॉम की बेवकूफी भरी बातें सुनकर सभी हैरान थे और इससे पहले कि वो लोग कुछ रास्ता ढूंढ पाते तब तक उस अंडे में से एक छोटा सा बच्चा निकल कर आता है जो कि दिखने में बहुत खूंखार था। सभी उस snake से बचने के लिए जल्दी से एक पत्थर के पीछे छुप जाते हैं। तभी वहीं जमीन पर पड़ी हम एक लेडी को देखते हैं जो कि सांप के निगलने की वजह से वो पैरालाइज हो चुकी थी और वो भाग नहीं सकती थी। वो बार बार सबको मदद के लिए बुला रही थी, लेकिन वहाँ मौजूद कोई भी उसकी मदद के लिए सामने नहीं आता है और जल्द ही snake उसके करीब पहुँच जाता है और उसे खा जाता है। और दूसरी तरफ हम उन लोगों को देखते हैं जो कि सर्वाइवर्स को बचाने के लिए जा रहे थे। वो snake के फुटप्रिंट्स को लगातार फॉलो करते हुए आगे बढ़ते जा रहे थे। चलते चलते सभी लोग काफी थक चुके थे, इसलिए थोड़ी देर रुककर रेस्ट करने का फैसला करते हैं। तभी गोंग एक पेड़ की टहनी को काटने लगता है। उससे कट करते ही उसमें एक अजीब सा काला कलर का लिक्विड निकलता है और वहीं पास में बैठा बूढ़ा आदमी जो कि सिगरेट जलाने की कोशिश कर रहा था, तभी एक मैच गिरकर उस लिक्विड पर पहुंच जाती है और मैस्टिक गिरते ही वो लिक्विड जल उठता है, जिसे देखकर सभी बहुत ज्यादा हैरान हो जाते हैं और वहाँ से दूर भागते हैं, क्योंकि इस वक्त वहाँ भयानक आग लग चुकी थी। अब इससे साफ जाहिर था कि ये लिक्विड फ्लेमेबल है। और वहीं थोड़ी देर में हम क्या देखते हैं कि गोंग को अजीब से हेलुसिनेशंस होने लगते हैं और जब हमारी नजर उस पेड़ पर पड़ती है तो उसकी टहनियां अचानक से बढ़ने लगती हैं और वो पेड़ की स्टेम्स एक एक कर लोगों को बांधने लगती हैं। अब ये साफ था कि ये पेड़ कोई नॉर्मल पेड़ नहीं बल्कि इंसेक्टिवोरस प्लांट था, जो कि जानवरों और इंसानों को खाता है। सभी एक दूसरे की मदद करते हुए बचाते हुए वहाँ से भागते हैं, लेकिन एक आदमी उस पेड़ के बनाए हुए जंजाल में फंस जाता है और अब उसके ट्रैप से निकलना नामुमकिन था, क्योंकि वो इतना खतरनाक था कि अब कोई कुछ नहीं कर सकता था। और जल्द ही वो जहरीला पेड़ उस आदमी को खा लेता है। दूसरी तरफ हमें सांप के नेस्ट का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर सांप के बच्चे ने उस लेडी को मार दिया था। तभी टॉम बड़ा सा पत्थर निकालता है और पीछे से आकर उस बेबी snake पर हमला कर देता है। वो तब तक उस snake को मारता रहता है जब तक वो उसे पूरी तरह से कुचल नहीं देता। उसे ऐसा करते देख सभी उसे रोकने की कोशिश करते हैं, क्योंकि अगर टॉम ने बार बार ऐसा करने की कोशिश की तो वो सांप भड़क कर एक एक कर सभी को मार डालेगा। टॉम तो इतना पागल हो चुका था कि वो आपस में ही सबसे लड़ाई करने लगता है। तभी उन्हीं सर्वाइवर्स में शेस नाम की एक लड़की सामने आती है। वो सभी को समझाते हुए कहती है कि अगर हम सभी को यहाँ से बाहर निकलना है तो हमें टीम वर्क करना होगा और शांत रहकर ये सोचना होगा कि हम जल्द से जल्द यहाँ से बाहर कैसे निकलें। वहीं गोंग उस भयानक जंगल में अभी भी अपनी बेटी की तलाश कर रहा था। वो कंटिन्यूअसली अपनी टीम के साथ लगातार अपनी बेटी की खोज में आगे बढ़ता जा रहा था। वहीं गोंग का फ्रेंड माउस के पास आता है और उससे कहता है, मैंने तुम्हारे लिए बहुत सारे हथियार बनाए हैं और ये वेपन्स हमें snake से लड़ने में हमारी मदद कर सकते हैं। वो सभी के हाथ में एक एक वेपन्स को पकड़ा देता है। तभी इनकी टीम से एक लड़का शाओ, जिसे प्यास लगती है, वो पास की झील में पानी पीने लगता है। पानी पीते वक्त सडन उसे अपनी तरफ आती हुई एक बड़ी सी फिश दिखाई देती है, जो कि पानी के ऊपर उड़ रही थी। वो फिश लगातार उसकी तरफ बढ़ती जा रही थी। वो हैरानी से उसे देख रहा था और जैसे ही वो उसके पास आती है वो झट से उसे पकड़ लेता है। वो फिश भी किसी मॉन्स्टर से कम नजर नहीं आ रही थी। वो बड़ा सा मुंह फैलाकर शाओ को खाने की कोशिश करती है, लेकिन शाओ अपनी पूरी ताकत लगाकर उसे वापस नदी में फेंक देता है और वहाँ से भाग निकलता है। उसके ऐसा करते ही वहाँ हजारों की संख्या में फिशेस उसके पीछे पड़ जाती हैं। वो जल्द ही अपनी टीम के पास पहुंच जाता है, लेकिन फिशेस भी वहाँ आ चुकी थी। सभी अपने हथियार उठाकर एक एक कर फिशेस को मारने की कोशिश करने लगते हैं, लेकिन वो नंबर्स में इतनी ज्यादा थी कि सबको मारना आसान नहीं था। तभी सब वहाँ से छुपते छुपाते निकलने का फैसला करते हैं और जल्द ही उस फॉग वाले एरिया से बाहर निकल आते हैं। अब फाइनली फिशेस ने तो इनका पीछा छोड़ दिया था, लेकिन अब भी सभी बहुत घबराए थे, क्योंकि उन्हें नहीं पता कि अभी snake के नेस्ट तक पहुंचने में उन्हें कितने सारे ऑब्स्टिकल्स का सामना करना पड़ेगा। अब ये सभी एक साथ ग्रुप में आगे तो बढ़ रहे थे, लेकिन और भी ज्यादा सतर्क हो गए थे, क्योंकि इन्हें पता था कि यहाँ पर कुछ भी हो सकता है। तभी इन्हें यहाँ पर एक अजीब से क्रिएचर का फुटप्रिंट दिखाई देता है और वो क्रिएचर तो पेड़ में चिपका हुआ था। जैसे ही इनकी नजर पड़ती है, जब तक ये सभी वहाँ से बचकर भागते, ये क्या देखते हैं कि वहाँ पर एक अजीब सा लाल कलर का क्रिएचर आता है और वो उस पेड़ में चिपके क्रिएचर को बड़ी ही आसानी से खा जाता है। और इस लाल क्रिएचर को हमने मूवी की शुरुआत में भी देखा था और तभी वो क्रिएचर इनके सामने आ धमकता है।
ये क्रिएचर कोई और नहीं बल्कि एक बड़ा सा फ्रॉग था, जो कि अपनी लाल टंग की मदद से सभी को चिपका कर खा जाया करता था। सभी उस भयानक फ्रॉग को देखते ही वहाँ से भागने लगते हैं, लेकिन तभी वो फ्रॉग अपनी बड़ी सी टंग निकालता है और एक ओल्ड मैन को अपनी टंग में चिपका लेता है। फ्रॉग अपनी टंग की मदद से आदमी को अपनी ओर खींचता जा रहा था, तभी वो आदमी एक पेड़ को पकड़ लेता है और उससे बिल्कुल चिपक जाता है। फ्रॉग लगातार उसे अपनी ओर खींचने की कोशिश कर रहा था। उसे पेड़ से चिपका हुआ देखकर सभी उसे बचाने के लिए आते हैं। सभी उसका हाथ पकड़कर उसे आगे की ओर खींचने लगते हैं, लेकिन ये तो नामुमकिन था क्योंकि वो फ्रॉग तो बहुत पावरफुल था। तभी टीम का एक आदमी अपने एक वेपन को निकालता है और इससे फ्रॉग की टंग पर वार करता है। ऐसा करते ही फ्रॉग की टंग से एक अजीब सा लिक्विड निकलता है जो कि सीधा जाकर उसके मुंह पर पड़ता है, जिसके कारण उस आदमी का पूरा मुंह जल जाता है। तभी माओ यहाँ पर अपना बड़ा सा हथियार लेकर आता है और सीधा जाकर उस नुकीले वेपन से फ्रॉग की आंख में वार कर देता है। ऐसा करते ही फ्रॉग उस बूढ़े आदमी को छोड़ देता है और सभी वहाँ से भागने लगते हैं। लेकिन ऐसा करने की वजह से फ्रॉग का गुस्सा दो गुना बढ़ गया था। अब वो फ्रॉग लगातार उन लोगों को मारने के लिए उसका पीछा कर रहा था। फ्रॉग जैसे ही हवा में उछलता है, वही बड़ा snake आकर जल्द ही उस फ्रॉग को अपने मुंह में समा लेता है और इस नजारे को देखकर वहाँ सभी लोग हैरान रह जाते हैं। जल्द ही वो snake इन लोगों को भी भागते हुए देख लेता है और अब वो फ्रॉग को निगलकर इन लोगों का पीछा करने लगता है। सभी लोग वहाँ से भागते हुए घने जंगल के बीचों बीच पहुँच चुके थे, जहाँ पर पेड़ बहुत ज्यादा पास पास लगे हुए थे और इन पेड़ों के बीच इस मोटे सांप का आसानी से निकलना तो मुश्किल था। snake की बॉडी उन पेड़ों के बीच फंस जाती है, तो ऐसा होने की वजह से फाइनली ये लोग मौत के मुंह से बाहर निकल चुके थे। snake वहाँ से सीधा निकलकर अपने नेस्ट में पहुँचता है। snake के ऊपर रेंगने की वजह से नेस्ट में पूरी तरह से वाइब्रेशन शुरू हो जाती है और वहाँ मौजूद सर्वाइवर्स को ये आइडिया लग चुका था कि snake ऊपर आ गया है। उसके आते ही सभी जल्दी से वहीं लेट जाते हैं और मरने का ड्रामा करने लगते हैं। snake वहाँ से आता है और खाए हुए लोगों को अपने नेस्ट में उगल देता है और फिर वहीं से चला जाता है। उसके जाते ही एक बार फिर से सभी वहाँ से निकलने की प्लानिंग शुरू कर देते हैं। वो ये प्लानिंग कर ही रहे थे तभी वहीं मौजूद बाकी एग्स भी टूटने लगते हैं और ऐसा होते ही सभी वहीं से भागकर एक जगह पर छुप जाते हैं। लेकिन गोंग की बेटी किया वहीं रह जाती है। snake के बच्चे अंडे से बाहर निकल चुके थे और किया वहाँ से नहीं भाग पाती। स्नेक्स ने चारों तरफ से किया को घेर लिया था। तभी किया उन स्नेक्स की आंखों में आंखें डालकर देखती है। वो उससे ऐसे कांटेक्ट करने की कोशिश करती है जैसे कि वो उसका खाना नहीं बल्कि उसके साथ हो। किया कंटिन्यूअसली उन बेबी snake से प्यार से बातें करती जा रही थी। वहीं दूसरी तरफ वो सर्वाइवर्स बाहर निकलने की प्लानिंग कर चुके थे। ये लोग जैसे ही ऊपर से रस्सी को फिक्स करते हैं, टॉम जल्दी से रस्सी पकड़कर सबसे पहले बाहर आ जाता है। टॉम ऊपर जाते ही सबकी मदद करने के बजाय वहाँ से भाग निकलता है। ये देखकर अंदर मौजूद लोग बहुत परेशान हो जाते हैं और उधर किया बेबी स्नेक्स के साथ बहुत काम डाउन से रह रही थी। अब हम कॉन्ग और उसके साथियों को देखते हैं जो कि चलते चलते इस वक्त एक अजीब सी जगह पर पहुंच चुके थे, जो कि दिखने में खंडहर जैसी नजर आ रही थी। इतने घने जंगल के बीच इतने बड़े से खंडहर को देखकर ये सभी थोड़ा हैरान हो जाते हैं कि आखिर इस जंगल में कौन रहता होगा। सभी उसके अंदर जाकर देखते हैं तो उन्हें वहाँ पर बहुत सारे इंसानों और जानवरों के स्केलेटन्स दिखाई देते हैं और कुछ ऐसी चीजें मिलती हैं जिससे ये साफ जाहिर था कि ये जगह कुछ और नहीं बल्कि एक बड़ी सी लेबोरेटरी हुआ करती थी। अब गोंग की पूरी टीम वहीं मौजूद चीजों के बारे में छानबीन करने लगती है, जिससे जल्द ही इन्हें ये पता चल जाता है कि यहाँ कुछ साल पहले साइंटिस्ट आए हुए थे, जो कि यहाँ रहने वाले जानवरों के ऊपर एक्सपेरिमेंट्स कर रहे थे। और इस जंगल में जो हम अपनी आंखों से इतने भयानक क्रिएचर्स को देख रहे हैं, ये ईश्वर द्वारा दिए गए क्रिएचर्स नहीं बल्कि इंसानों द्वारा किए गए एक्सपेरिमेंट्स का नतीजा था, जो कि इतना भयावह था। साइंटिस्ट के इस एक्सपेरिमेंट्स को देखते ही ये सभी हैरान रह जाते हैं, क्योंकि इन लोगों को भी ये समझना मुश्किल था कि आखिर इतने बड़े क्रिएचर्स आए तो आए कहाँ से, क्योंकि ऐसा तो इन लोगों ने किताबों में भी कभी नहीं पढ़ा था। इन लोगों के बीच ये सारा डिस्कशन चल ही रहा था कि तभी यहाँ पर वही आदमी आ जाता है जो कि इस वक्त नस से बचकर निकल कर आया है, जिसका नाम टॉम है। टॉम वहाँ आते ही सभी को बताता है कि सारे लोग मारे जा चुके हैं, वहाँ सिर्फ और सिर्फ मैं ही अकेला बचा था और मैं बचकर वहाँ से भाग निकल कर आया हूँ और इस वक्त तुम सभी को वहाँ न जाकर बल्कि वापस लौट जाना चाहिए। उसकी ये बात सुनकर गोंग की तो जैसे सांसें थम जाती हैं। उसे तो यकीन नहीं हो रहा था कि उसकी बेटी नहीं है। गोंग कहता है, जब तक मैं अपनी बेटी को अपने आंखों से न देख लूं मेरी उम्मीद हमेशा कायम है। सभी गोंग को समझाने की कोशिश करते हैं कि तुम्हारा अकेले वहाँ जाना ठीक नहीं है, हम सभी को यहाँ से वापस लौट जाना चाहिए। रात काफी हो चुकी थी, इसलिए सभी वहीं रुकने का फैसला करते हैं। मॉर्निंग होते ही उन्हें वहाँ से गुजरता हुआ एक हेलीकॉप्टर दिखाई देता है। टॉम मदद के लिए हेलीकॉप्टर की तरफ भागता है, लेकिन तब तक वो काफी दूर जा चुका था। इधर गोंग जिसे अपने वॉकी टॉकी पर सिग्नल दिखाई देता है और उसे तो अपनी बेटी की आवाज भी सुनाई दे रही थी और पीछे से और भी लोगों की आवाज आ रही थी। ये सुनकर तो वो खुशी से झूम जाता है। वो सबको बताता है कि मेरी बेटी अभी जिंदा है, लेकिन टॉम लगातार इस बात का यकीन दिलाने की कोशिश कर रहा था कि सभी लोग मर चुके हैं, अकेला मैं ही जिंदा बचा हूँ। लेकिन एक बार फिर से वॉकी टॉकी में आवाज आने लगती है, जिससे सभी को ये यकीन हो जाता है कि अभी तो बहुत सारे लोग जिंदा बचे हैं। सच्चाई सामने आते ही सभी टॉम को गुस्से भरी नजरों से देखने लगते हैं। इससे पहले कि सभी उसे मार देते, टॉम वहाँ से भाग निकलता है और उसके पीछे जाता है ओल्ड मैन और बाकी बचे लोग नेस्ट की तरफ मूव कर जाते हैं। तभी टॉम को ऊपर फिर से हेलीकॉप्टर नजर आता है। टॉम हेलीकॉप्टर के पीछे पीछे भाग रहा था, तभी वही बड़ा सा snake आता है और हेलीकॉप्टर को इतने नीचे उड़ते देख उसे अपने मुंह में समा लेता है। ये देखते ही टॉम घबराकर नीचे गिर जाता है और तब तक ओल्ड मैन उस तक पहुंच चुका था और वो जल्द ही टॉम को खत्म कर देता है। दूसरी तरफ हम नेस्ट में क्या देखते हैं कि एक एक कर सारे अंडे फूटते जा रहे थे और उनसे बड़े बड़े snake के बच्चे निकल रहे थे, जिसकी वजह से किया बहुत डर रही थी और उसके पास बैठी शेष उसे काम डाउन करने की कोशिश कर रही थी। वहीं अंडों से निकलकर जैसे ही बच्चे किया की तरफ बढ़ रहे थे, वो अंडे से निकला हुआ सबसे पहला snake सबको रोक देता था, क्योंकि उसे तो ऐसा लग रहा था कि किया भी उसके साथ है, क्योंकि जब से उसने आंखें खोली सबसे पहले उसने अपने सामने किया को पाया था, जो कि उसे बहुत प्यार से पुचकार रही थी। और इधर गोंग अपने ग्रुप के साथ उसी नेस्ट तक पहुंच चुका था। वो जैसे ही नेस्ट में झांक कर देखता है, उसे सामने अपनी बेटी खड़ी हुई दिखाई देती है। वो उसे देखते ही खुशी से पागल हो जाता है। वो अपनी बेटी से कहता है, मैं तुम्हें यहाँ बचाने के लिए आया हूँ। गोंग जल्दी से एक बड़ी सी रस्सी को नीचे की ओर डालता है और उससे किया को ऊपर खींचने लगता है, लेकिन इससे पहले कि वो उसे बाहर निकाल पाता, वही बड़ा सा snake वहाँ पर आने लगता है। लेकिन इससे पहले कि snake गोंग को कुछ कर पाता, माओ वहाँ पर एक बड़ा सा हथियार लेकर आता है और वो सीधा snake की आंख में भोंक देता है और वो लगातार उस भयानक snake से फाइट करता रहता है। लेकिन माओ अकेला उस snake से नहीं लड़ सकता था और तभी इनके ग्रुप के सभी लोग वहाँ जाते हैं और एक एक कर लगातार उस snake पर हमला करते रहते हैं। वो जल्द ही एक बड़े से पेड़ को गिराकर snake को उसके नीचे दबा देते हैं।
मौका मिलते ही गोंग एक एक कर सबको बाहर निकालने लगता है। नीचे सर्वाइवर्स में मौजूद कैप्टन ऊपर जाने में सबकी मदद कर रहा था, लेकिन जब तक वो कैप्टन बाहर निकल पाते, नीचे मौजूद स्नेक्स उसे खा जाते हैं। यानी कि उस कैप्टन ने सबको बचाने के लिए अपनी जान को कुर्बान कर दिया था। और तब तक हम सामने से भागकर आते हुए टॉम को देखते हैं, जो कि उस बूढ़े आदमी के वार से मरा नहीं था, बल्कि ज़िंदा था। वो अचानक से भागते भागते उसी snake के नेस्ट के अंदर गिर जाता है और अब सारे snake मिलकर उसकी बॉडी को पूरी तरह से जकड़ लेते हैं। अब इससे पहले कि वो snake उन पर दोबारा हमला कर दे, सभी लोग वहाँ से भाग निकलते हैं। तभी माओ सभी को रोकते हुए कहता है कि हम उस snake से बचकर बहुत दूर नहीं भाग सकते, क्योंकि जल्दी वो हमारे पीछे आ जाएगा और हमारे पास ऑप्शन यही है कि हमें यहाँ से भागने के बजाय उसका सामना करना होगा, जैसा कि अभी तक हम करते आए हैं। अब ये सभी यहाँ मिलकर प्लानिंग बना चुके थे और तब तक वहीं पर snake आ जाता है। प्लान के मुताबिक माओ और उसका एक साथी बड़े से वेपन से snake की पूरी बॉडी पर एक बड़ा सा कट लगाता हुआ चला जाता है, जिससे कि snake को आगे मूव करने में परेशानी हो और वो snake को डाइवर्ट करते हुए लगातार उसे उस जगह पर लेकर आते हैं, जहाँ पर वो फ्लेमेबल लिक्विड मौजूद था। और इधर गोंग अपनी बेटी को सुरक्षित जगह पर रोककर वापस अपने दोस्तों को बचाने के लिए जाता है। लेकिन इससे पहले कि वो वहाँ पहुँचता, वो अपनी बेटी को एक बार फिर से सांप के सामने देखकर हैरान था, क्योंकि सांप शायद उससे पहले ही वहाँ पहुँच चुकी थी और इससे पहले कि गोंग कुछ कर पाता, वो सांप जल्द ही किया को निगल लेता है। उधर माओ जल्द ही उस फ्लेमेबल लिक्विड से आग बनाता है, जल्द ही वो इस लिक्विड के सहारे चारों तरफ़ आग लगा देता है और दूसरी तरफ़ वो सांप पूरी तरह से जलकर राख हो चुका था। वो अपने साथियों की मदद से जल्दी से उसका मुँह खोलता है और किया कहाँ दिखते ही उसे पकड़कर बाहर खींचता है। किया सांप के मुँह से तो सुरक्षित बाहर निकल आई थी, लेकिन वो कुछ भी रिस्पॉन्ड नहीं कर रही थी, जिसके कारण गोंग की साँसें अटक जाती हैं। वहाँ मौजूद सभी लोग पूरी तरह से परेशान हो जाते हैं। वो लगातार किया को फ़र्स्ट एड दे रहे थे। उसकी सांस पूरी तरह से अटक चुकी थी, लेकिन थोड़ी मेहनत के बाद जल्द ही किया की साँसें वापस लौट आती हैं और फाइनली गोंग ने अपने साथियों की मदद से अपनी बच्ची को बचा लिया था और दूसरी तरफ़ वो सांप पूरी तरह से जलकर राख हो चुका था। और यहाँ पर हम ये देखते हैं कि एक पिता ने अपनी बेटी को बचाने के लिए खुद को मौत के मुँह में भी डालना उचित समझा और फाइनली इसी हैप्पी एंडिंग के साथ ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। सो फ्रेंड्स, आपको ये मूवी कैसी लगी हमें ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। सो प्लीज़ लाइक और कमेंट करना तो बिल्कुल ना भूलें। और आगे हम आपके लिए कौन सी मूवी लेकर आए ये हमें ज़रूर बताएँ। Thank you for watching the video.